अब तो शर्म आने लगा ये कहते हुए कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, क्योंकि यहां तो बेटियां सुरक्षित ही नहीं है। बेटियां घर से स्कूल जाती है लेकिन घर वापस नहीं आती हैं। जी हम बात कर रहे हैं औरंगाबाद जिले की श्रेया की, बिहार की बेटी है, महज 16 साल उम्र है उसकी, और 11 जून को हमेशा की तरह वो स्कूल जाती है, कोचिंग जाती है, लेकिन वो कोचिंग भी नहीं पहुंच पाती है। सीसीटीवी कैमरा के चेक करने के अनुसार
थी, आती थी, अपना पढ़ती थी, जाती थी। उस दिन जिस दिन ये घटना हुई है उस दिन तो यहाँ नहीं आई थी वो। अब घर से चली थी, रास्ते में उसके साथ क्या हुआ इसके बारे में हमको पूरी जानकारी नहीं है।
वो कोचिंग पहुंचती ही नहीं है और काफी ज्यादा खोजबीन करने के बाद 13 जून को घर से 40 से 45 किलोमीटर दूर एक तालाब में पाई जाती है, वो भी संदिग्ध अवस्था में मृत।
तो फोन पर थे, सूचना मिला कि डेड बॉडी इंदरपुरी में मिला। वहाँ से फिर सासाराम से पोस्टमार्टम करा के कैसे कैसे ही लोग लाए। हम तो अभी लगभग डेढ़ बजे।
फिर कैसे कह सकते हैं कि बिहार में बेटियां सुरक्षित है? और शर्म करना चाहिए उन नेताओं को जो ये कहते हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। ये कब तक चलता रहेगा बिहार में? आज आम जनता की बेटियों के साथ ऐसा हो रहा है, मतलब कि जब नेताओं के बेटियों के साथ ऐसा होगा तब जाके कोई ऐसा कानून आएगा कि ऐसे दरिंदों को सजा मिलेगा या फिर इस पर ठोस कदम उठाए जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम आम जनताओं की बेटियों का भी उतना ही इज्जत है जितना कि नेताओं की। हम रिक्वेस्ट करते हैं, हम गुहार लगाते हैं बिहार सरकार से कि श्रेया को जल्द से जल्द इंसाफ दिलावे। 11 जून को लापता होती हैं और 2 दिन बाद 13 जून को एक तालाब में पाई जाती है। शरीर इतना खराब हो गया था कि पहचानना ही मुश्किल हो गया था। उनके परिजनों का कहना है
मृत फोटो देखने से ये पता चला उसका बाल एकदम जल था, मुंह पूरा कूच, चेहरा पहचान में नहीं आ रहा है।
जो बॉडी थी इतना ज्यादा डिकम्पोज्ड हो गया था कि उसको पहचान लेना ही बड़ा मुश्किल था। उसके सर के बाल मतलब पूरा उड़ गए थे। जहां पर भी पकड़ा जा रहा था उसको उठाने के लिए वहां से चमड़े हट जा रहे थे। बड़ा ही दर्दनाक घटना है दोस्तों। हम चाहते हैं कि श्रेया को जल्द से जल्द इंसाफ मिले और इस घटना में जो भी संलिप्त है, इस घटना के जो भी अपराधी हैं, उन्हें कड़ी से कड़ी सजा मिले, फांसी की सजा मिले। करना चाहते हैं और तमाम दर्शकों से रिक्वेस्ट करते हैं, आप लोग कमेंट कीजिए कि श्रेया को इंसाफ मिल सके, क्योंकि आज फिर से एक श्रेया किसी दरिंदे के हाथ लग गई। हो सकता है कि कल हमारी आपकी बेटी भी किसी दरिंदे के हाथ लग जाएगी, लेकिन कब तक, कब तक ये हम सहता रहेंगे?
दोस्तों, हम चाहते बस इतना है कि बिहार सरकार इस पर पूर्ण तरीके से लगाम लगावे।